आज हम देखेंगे Option chain के हेल्प से कि सपोर्ट जोन और रेजिस्टेंस जोन क्या है Nifty में और banknifty में। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। सबसे पहले देखें तो स्पॉट क्या चल रहा है, वो चल रहा है 15,293, मतलब एक्चुअल जो प्राइस है Nifty की वो 15,293 है, 293 है। अब यहाँ पे देखें तो 15,300 के ऊपर जो कॉल है वो, वो जो कॉल है वो इन द मनी है और 15,350 के नीचे जो पुट है वो इन द मनी है। एक बार आप ज़रूर कमेंट करना अगर आप डिटेल में समझना चाहते हैं इन द मनी और आउट द मनी क्या होता है, टाइम वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं Option में, तो ज़रूर हम उसका भी वीडियो आपके लिए बनाएंगे। अब यहाँ पे ये देखने मिल रहा है कि सबसे ज़्यादा पोजीशन बिल्डअप कहाँ है। अब यहाँ पे देखें तो एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, one lakh sixteen thousand three eighty four open interest, मतलब कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन है यहाँ पे 15,700 के लेवल्स पे। तो अगर ऊपर की तरफ Nifty अगर मूव करता है तो जो सबसे बड़ा हर्डल है, क्रूशियल हर्डल है, वो 15,700 का हमको यहाँ पे दिखता है, क्योंकि ये पोजीशंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिल्ड की हुई हैं और ये पोजीशंस जब बिल्ड की हैं तो जब मार्केट ऊपर जाएगा तो बायर्स को ये पूरी पोजीशन कंज्यूम करनी होगी, मतलब यहाँ पे पूरा इसको ज़ीरो करना होगा और इसके हिसाब से, इसके हिसाब से मार्केट का एक बड़ा रेजिस्टेंस ये देखने के लिए मिलता है। इसके बाद देखें तो क्या है, उसके बाद देखें तो 16,000 का जो लेवल है वो सबसे बड़ा हर्डल है। यहाँ पे देखें तो one lakh thirty five thousand quantity से भी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे 16,000 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहे हैं। उसके प्राइस देखें तो 8 रुपया अभी लास्ट रेट प्राइस है, मतलब ऑलमोस्ट ये ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा पोजीशन सेलिंग साइड में क्रिएट करके रखा होगा, ये समझ में आता है। अब इसी तरीके से हम लोग ने रेजिस्टेंस देखा, अब सपोर्ट देखते हैं, सपोर्ट कहाँ पे है। तो सबसे ज़्यादा जो पोजीशन बिल्ड हुई है वो है 82,000 के लेवल पे, ये है 15,000, 15,000 के लेवल्स पे सबसे ज़्यादा पोजीशन बिल्ड हुई है। उसके बाद देखें तो 14,800 का लेवल जो है वहाँ पे पोजीशंस बिल्ड हुई हैं 41,000 और फिर 46,000, और फिर यहाँ पे देखें तो 14,500 के लेवल्स पे 78,976 ओपन इंटरेस्ट ओपन है, मतलब पोजीशंस बिल्ड हुई है। और यहाँ पे हम लोग ये देख सकते हैं ये चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है कि मतलब यहाँ पे नई पोजिशंस बिल्ड हो रही हैं और इतनी ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ट्रेड्स हो रही है, मतलब यहाँ पे जो पोजीशन है इतनी ओपन है। अगर यहाँ पे अगर बायर और सेलर आते हैं तो ये पूरी पोजीशन को कंज्यूम करना होगा उनको। तो यहाँ पे हम लोग ये देख सकते हैं कि जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो 14,500 और उसके पहले जो सपोर्ट है वो जो 82,000 पोजीशंस बिल्ड हुई है वो 15,000। तो ये हम लोग ने ये देखा कि जो नीचे का सपोर्ट है वो है 14,500 और यहाँ पे देखें तो 15,000, 15,000। और ऊपर का अगर रजिस्टेंस की बात करें हम लोग कि रजिस्टेंस लेवल्स कहाँ है तो वो है 15,700 और 16,000 के लेवल्स पे हमको मार्केट में Nifty का रेजिस्टेंस देखने मिल रहा है। ज़रूर आप कमेंट करना तो हम आपको बहुत अच्छी तरीके से किस तरीके से Option चार्ट Option चार्ट्स किस तरह से स्टडी करते हैं ज़रूर हम आपको समझाने और बताने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हम लोग ने आज ये देखा Option चार्ट की हेल्प से, Option, Option चेन्स की, चेन की हेल्प से कि कहाँ पे ज़्यादा पोजिशंस बिल्ड हुई हैं, कहाँ पे Option चेन के हेल्प से सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन हम लोग ने फाइंड करने की कोशिश की। तो ज़रूर इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी ये वैल्यूएबल, वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।